हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे फोटोशॉप में action kaise बनाया जाता है, action कैसे क्रिएट किया जाता है। यहाँ से हम फोटोशॉप को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों, एक्शन होता क्या है? फोटोशॉप में किसी भी काम को करने के लिए जो स्टेप को फॉलो किया जाता है उसी ही स्टेप को रिकॉर्ड करके सेव कर लेना एक्शन कहलाता है। दोस्तों, एक्शन से यही फ़ायदा होता है कि अगर उसी तरह की कोई काम आप करना चाहते हैं तो सिर्फ आप एक शॉर्टकट की जो बना के रखे हुए हैं उसको सिर्फ प्रेस करेंगे तो वो काम अपने आप हो जाएगी। दोस्तों, आपको बार-बार वही सारे स्टेप को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, एक्शन से यही फ़ायदा होता है। चलिए, यहाँ से हम एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो तैयार करना चाहते हैं एक्शन के द्वारा। जैसे यहाँ पे फ़ोटो लेने के लिए डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से एक फ़ोटो हम सेलेक्ट करके ओपन कर लेते हैं। दोस्तों, फ़ोटो के पासपोर्ट साइज बनाने के लिए यहाँ से आप भी 3.5 और हाइट यहाँ से 4.5 ले सकते हैं, रेजोल्यूशन 120 ले सकते हैं, मतलब 120 ले सकते हैं। और यहाँ से क्रॉप सिलेक्शन करेंगे और यहाँ से इसको क्या करेंगे, फ़ोटो को क्रॉप कर लेंगे। इस तरह से दोनों तरह के साइज जो सोल्जर है इसको बराबर रखेंगे, इतना जितना ज़रूरत है। और यहाँ से क्या ओके पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से फ़ोटो आपका पासपोर्ट साइज बन गया है। अब इसको हमको क्या करना है कि पेज पे लाना है। तो पेज पे लाने के लिए आपको क्या करना है, फाइल में जाना है और यहाँ से आपको न्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ से एक पेज आपको ले लेना है जिस पेज पे आप पासपोर्ट साइज फ़ोटो तैयार करना चाहते हैं। यहाँ से लेने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, मूव टूल को सेलेक्ट करना है और यहाँ से इस फोटो को आपको मूव करके इस पेज पे ले आना है। देखिए, इस पेज पे हमने तो इसको ले आए हैं। इसके बाद दोस्तों इसको क्या करते हैं, थोड़ा सा मैक्सिमाइज कर देते हैं इस तरह से और यहाँ से इस तरह से ले आते हैं। और इसको बड़ा करना है दोस्तों, जैसे फ़ोटो अभी छोटा है, इसको अगर बड़ा करना है तो आपको कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस टी प्रेस करना है। कंट्रोल प्लस टी प्रेस करेंगे और इस फोटो को जितने बड़ा आप रखना चाहते हैं वो साइज को आप बना लेंगे इस तरह से। इस तरह से बनाने के बाद आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है तो आपको इस तरह से हो गया। और इसमें फ़ोटो में आप स्ट्रोक लगाते हैं, स्ट्रोक लगाने के लिए आपको एडिट में जाना है, एडिट मेन्यू में, और नीचे देखिए स्ट्रोक है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से जो भी स्ट्रोक कलर लगाना चाहते हैं स्ट्रोक में, जैसे ब्लैक है ब्लैक सेलेक्ट कर लेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप क्या करना, ओके पे क्लिक करेंगे तो आपको इस फोटो में क्या होगा कि स्ट्रोक लग जाएगा। आप यहाँ से हम एक्शन लगाते हैं पहले कि एक्शन लगाया कैसे जाता है। तो एक्शन लगाने के लिए देखिए एक्शन पैलेट यहाँ पे है, ये अगर यहाँ पे अगर नहीं रहता दोस्तों तो आपको जाना है विंडो मेनू में और यहाँ से देखिए एक्शन है, एक्शन पे क्लिक करेंगे तो एक्शन पैलेट आ जाएगा। और यहाँ से इतना काम करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए एक तीर है, एरो है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से पहले जाना है न्यू सेट में। न्यू सेट में जाने के बाद इसका एक नाम दे देंगे, जैसे हम यहाँ पे नाम देते हैं राम, और ओके पे क्लिक करते हैं।
इसके बाद आपको फिर से उसी में जाना है जहाँ पे आप गए थे, एक तीर पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपकी जाना है न्यू एक्शन पे आपको क्लिक करना है। न्यू एक्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से देखिए डायलॉग बॉक्स में अगर आपको एक्शन का नाम देना चाहते हैं तो फिर से आप दे सकते हैं। और यहाँ से देखिए अगर सेट एक से बहुत ज़्यादा सेट आपके पास है, दो तीन चार सेट है, आप जो सेट को आप रखना चाहते हो सिलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ से आपको क्या करना है, एक शॉर्टकट की बनाना है। जैसे देखिए इसमें बहुत सारे शॉर्टकट की है, वो टू से लेकर और एफ ट्वेल्व तक है। इसमें आप कोई भी ले सकते हैं। जैसे हम एफ फाइव ले लेते हैं। एफ फाइव लेने के बाद अगर शिफ्ट के साथ लेना चाहते हैं या कंट्रोल के साथ लेना चाहते हैं तो यहाँ पे टिक करेंगे। अगर सिर्फ सिंगल आप एफ फाइव प्रेस करना चाहते हैं, शॉर्टकट की रखना चाहते हैं तो ये रहने देंगे। और यहाँ से रिकॉर्ड पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। अब इसके बाद क्या करना दोस्तों, इसको कॉपी करने के लिए कीबोर्ड पर आपको अल्ट प्रेस करके रखना है और इसके बाद आपको इसको ड्रैग करना है। इस तरह से अल्ट प्रेस करेंगे, ड्रैग करेंगे, फिर अल्ट प्रेस करेंगे, ड्रैग करेंगे। तो दोस्तों हम थोड़ा सा कर लेते हैं जल्दी जल्दी फास्ट में। यहाँ से हमने सभी को एक तरह से अरेंज कर दिए हैं पासपोर्ट साइज फ़ोटो में। अगर आप चाहें तो इससे ज़्यादा भी फ़ोटो ले सकते हैं। अगर पेज आपके पास बड़ा है तो बड़ा साइज के अगर पेज लिए हुए हैं तो इससे ज़्यादा भी फ़ोटो उस पर एडजस्ट कर सकते हैं। हमने अल्ट प्रेस करके माउस से क्लिक करके ड्रैग करके हमने इसको सभी को एक एक कॉपी बना दिए हैं। इतना करने के बाद दोस्तों ये जो साइज आपको स्पेस बचा हुआ है इस पेज का, इसको आपको क्रॉप कर देना है। तो क्रॉप पे क्लिक करेंगे, क्रॉप टूल पे, और यहाँ से इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट देखिए पिक्चर भी हो गया। तो यहाँ से हम एडजस्ट करते हैं, फिर से सेलेक्ट कर लेते हैं थोड़ा सा, यहाँ से बाहर से ऐसे थोड़ा सा करना है पिक्चर का। और इस तरह से देखिए हम पूरे पिक्चर को सेलेक्ट कर लिए। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे टिक पे क्लिक करना है या तो कीबोर्ड पर इंटर की प्रेस करेंगे तो पूरे पासपोर्ट साइज हो गया एक तरह से। आप में इसमें कोई भी खाली जगह भी नहीं है। इतना तैयार होने के बाद आपको यहाँ पे एक्शन पायलट में यहाँ पे जो रेड है, रेड के बगल में इस पर आपको एक बार क्लिक करना है, इसको मतलब स्टॉप कर देना है। आप जो भी वर्क आप कीजिएगा वो रिकॉर्ड नहीं होगा। इतना रिकॉर्ड करने के बाद अगर इस पासपोर्ट साइज फ़ोटो को अगर आप यहाँ से क्लोज भी कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। चलिए हमने यहाँ पे क्लोज कर दिए इसको। आप क्लोज करने के बाद दोस्तों यहाँ से देखिए पिक्चर है, इस पिक्चर को भी हमने हटा देते हैं यहाँ से। अगर चाहें तो आप हटा सकते हैं। फिर से हमको क्या करना है, फ़ोटो लेना है, यहाँ सेलेक्ट किए और ओपन करेंगे। फ़ोटो लाने के बाद आपको क्या करना है, क्रॉप करना है इसको। फिर से इतना काम आपको करना है शुरू में। क्रॉप करने के बाद इस तरह से जैसे आपने शुरू में किए थे वही काम आपको फॉलो करना है। यहाँ इतना करने के बाद आपको क्या करना है, एक पेज लेना है।
इस पेज को लेने के लिए फाइल में जाएंगे, न्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ से क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, इस पेज पे आपको इस पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो को ड्रैग करके लाना है। इसको लिए आपको मूव टूल पे क्लिक करेंगे। इसके बाद इस पे क्लिक करके यहाँ पे ड्रैग करके ले आएंगे और इस पिक्चर को आपको बड़ा करने के लिए कंट्रोल टी करना है। अगर छोटा है तो बड़ा करना है, बड़ा है तो छोटा करने के लिए यहाँ पे कंट्रोल टी का यूज करेंगे कीबोर्ड पे। और जितने बड़े आपको रखना पिक्चर को उतना बड़ा करके आपको यहाँ से टिक पे क्लिक करना है। इसके बाद इसमें आपको स्ट्रोक लगा लेना है। स्ट्रोक लगाने के लिए एडिट मेन्यू में जाएंगे और यहाँ स्ट्रोक पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ से जो कलर लेना, कलर लेने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको पिक्चर में स्ट्रोक लग गया और पिक्चर को थोड़ा सा और हम छोटा कर लेते हैं दोस्तों, ये थोड़ा बड़ा है। यहाँ से गए और यहाँ से इसको क्या कर लेते हैं, छोटा। जिस साइज़ को बनाना वो साइज़ में आप रख लेंगे इस तरह से। चलिए हमने रख लिए और ओके पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको जो आपने शॉर्टकट की रखे थे वो आप कीबोर्ड पे प्रेस करना। इतना काम करने के बाद हम ए फाइव रखे थे शॉर्टकट की, ए फाइव हम यहाँ पे प्रेस करेंगे, ए फाइव। इसके बाद देखिए पासपोर्ट साइज ऑटोमेटिक बन गया। यहाँ से इस तरह से आपको ये फ़ोटो तैयार हो गया। दोस्तों इसमें आपको फ़ोटो लगता है पूरा सटा हुआ, तो दोस्तों थोड़ा सा फ़ोटो इसमें बड़ा हमने ले लिए हैं। आप जो साइज़ के फ़ोटो लीजिएगा वो साइज़ आप यहाँ पे लिख दीजिएगा। क्रॉप लेने के बाद यहाँ से साइज़ आपको 3.5 से विथ और हाइट 5.4.5 से इतना लेने के बाद आपको इस तरह से फ़ोटो नहीं आएगी और बढ़िया एक अच्छा तरीका से हो जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपने सीखे action photoshop में कैसे क्रिएट किया जाता है, action कैसे बनाता है। action बनाने के लिए यहाँ पे जाना है और यहाँ से फ़ोटो लेने के बाद पहले action सेट कर लेंगे न्यू सेट पे, यहाँ से नाम लिख लेंगे और इसके बाद अब ओके पे क्लिक करेंगे। इसके बाद इसमें जाने के बाद आपको क्या करना है कि न्यू action पे क्लिक करना और यहाँ से आपको जो सेट लिए उस सेट को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से आपको जो शॉर्टकट की बनाना चाहते हैं उसको सेलेक्ट कर लेंगे हम। इस तरह से रिकॉर्ड करेंगे। इसके बाद आपको सिर्फ एक क्लिक करना है, आपको पासपोर्ट साइज फ़ोटो बनकर रेडी हो जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही।